हलो दोस्तों SBI 2019 क्रेस कोर्स में आपका स्वागत है आज क्वांट का डेट 12 है इस कोर्स में क्वांट के रेगुलर वीडियोज डलते हैं सेम क्वांट को जी और रीजनिंग के अल्टरनेट डेपे लो विजे एट पीम और नाइन पर जो बचे लेट जूड़े हैं इस कोर्स है और पहले की वीडियोज अगर देखना चाहें तो प्लेलिस में जाके चैनल पर देख सकते हैं इसमें सभी एक्जाम लेवल के क्युस्टेंस करवाने की कोशिस की जाती है क्वांट का देखें तो मेन फोकस है डी इस पे एटलिस्ट वन डी आई लेने की कोशिस करते हैं और बेलेंस में कभी नंबर सेरीज ले लिए डाटा सबीसेंसी ले ले लिए प्रॉपलम ले ले लिए कोंटेटी कंपेरिजन के क्यूस्टेंस ले लिए डिफरेंट और दूसरे टॉपिक्स इसमें कवर किया जाता है रीजनिंग का आगर आप देखें तो रीजनिंग में आपके मेजर जो फोकस है वो पजल एंड सीटिंग अरिजमेंट है आज का जो सेशन क्वांट का है इसके अंदर आपके एक डियाई है जो टाइम एंड वर्क बेस्ट है अच्छी लेवल की डियाई है और एक मिसलेनियस कुष्चन है अलग टाइप का तोड़ा और नमबर स सेशन आपके लिए का पी हेल्फ फूल बना है तो सेशन से लास्त तक जुड़े रहे हैं बच्चे से जुड़ रहे हैं लेकिन बार-बार वह पूसक्ता है पर्टिकलर क्यूश्चन आपको आ रहा हो बट उसको करने की अप्रोच आपकी और मेरी डिफ्रेंट हो सकता है चल सेशन शुरू करते हैं देखें क्या है पहला क्यूश्चन आपको 30 किलोमेटर पर रहा है और जैसे ही वेगन अटेज करते हैं तो उसकी स्पीड है वो कम होती जाती है और जितने नंबर से वेगन के उसके स्क्वेर वूट के कोई फेक्टर के साथ है इसके लिए क्या दिया इसने स्पीड के लिए जैसे ही आप उसके साथ वेगन जैसे स्पीड उसकी क्या है फुरू में 30 किलोमेटर पर रहा है लेकिन वो घट जाती है अगर मैं यह मानूं कि एक्स वेगन से तो उसके स्क्वेर रूट और स्क्वेर रूट से डाइरेक्ट नहीं है उसका कोई फेक्टर हो सकता है यह स्पीड उसकी इस तरीके से स्पीड बन जाती है उसकी जैसे जैसे अब आपको एक दे दिया कि 24 किलोमेटर पराओर स्पीड कब होती है जब उसके साथ है चार वेगन जोड़े जाते हैं तो यहां से आप अगर देखेंगे क्या जाएगा 30 माइनस 2 के और यह 24 तो k is equal to 3 यहां से वेल्यू आपके आगी k की वेल्यू 3 आप तो अब उसने दिया है कि जस्ट उसको इतने कितने इंजन होंगे जब जस्ट उसको वो खिंचेगी उसकी 0 से थोड़ी स्पीड ज्यादा होगी तो 0 स्पीड के लिए अगर मैं देखूं तो उसमें क्या होगा 30 माइनस 3 रूट मान लो जिते भी वेगन है एकसी वेगन मान लेता हूँ इस इकल टू 0 या 30 इस इकल टू 3 रूट अक्स तीन दस एकसी इस इकल टू 100 जब वो 100 वेगन होंगे तो उसकी स्पीड 0 होगी तो अब आप ओप्शन पे जाईए तो 100 पे ही 0 है तो 101 पे भी 0 है एकसो बाइस पे भी एकसो बियान लिस पे भी 100 से कम कोल सा है नैंटीन तो 99 पे उसकी जब थोड़ी सी स्पीड होगी तो 99 पे थोड़ी सी स्पीड और वो यह उसने पूछी है कि विद विदाउ दे वेगभाई काई कोटेट वेजिए पे इस रूट वेच इस पेड नहीं होगी तो 99 पे इस दा राइट अच्छी नेक्स देखिए यह नंबर सीरीज है यह इस तरह यह नंबर सीरीज इस साल इप्षिपो में इंच्छी इसमें क्या दिया डिरेक्शन तो the following question a number series is given after the series a number of given followed by a b c d e you have to complete the series starting with the number given following the sequence of the original series and answer the question that follows this अब ये गिवन आपको 6688 154 286 418 or 528 ये एकोई गिवन आपकी नमर सीरीज है अब इसका जो पैटर्न है वो ही पैटर्न सेकेंड में भी है और इसमें आपको जैसे इसमें क्या पूछा है डी की वेलू इस डी को पूछ लिया कि डी की वेलू इसमें कितनी हो राइट तो आप सबसे पहले तो पैटर्न पकड़ना है तो जैसे ये है 66 है 88 है 154 है 186 286 है 418 है और 528 है अब इस सीरीज को देखते हैं आपको इत्तो लगेगा कि ये 66 से 88 हुआ फिर 88 से 154, 154 से 204 से बड़ा स्मूथ बढ़रा है और ऐसा कोई पर्टिकुलर पैटर्न भी पकड़ में नहीं है multiple तो कहीं दूर दूर तक नहीं लगा तो क्या है difference की तो अगर आप ये शोर हो जाते हैं कि difference की सीरीज है तो आप क्या करें आप इसमें देखो दी कहा है यहां है दी कीज़ गए इसमें कितना रहा है 418 है ठीक है तो ये कितना बढ़ा 418-66 लग 66 से इतना बढ़ा है अगर उसको मैं 22 में जोड़ दूँ तो क्या आजाएगा दी की वेल्यू तो आजाएगी अगर ये प्योरली difference की सीरीज है तो 418 में से 66 और 22 कितना हो गया माइनस का 24 बचा माइनस का 24 इसमें से गटा होगी तो 394 ओप्शन में देखो 394 को टिक है दूसरा जब आप इसको देखो भी गे डिफरेंस को तो 66 और 88 22 का डिफरेंस 88 और 154 तो ये 12, 54, 66 का डिफरेंस 154 और 286 ये 132 का है और 286 और 418 तो ये कितना हो जाएगा 286 ये हो गए 300 ये भी 132 का है और 418 और 100 ये 110 का है तो जो इसके अंदर सीरीज का जो पेटन बना है वो मैं आपको बता देता हूँ ये आपका बन गया एक तरह से 11 इंटू 2 ये बना 22 इंटू 3 लव इसको 11 को 22 किया और इसको 3 किया तीसरे में 11 ये 22 था इसको 33 कर दिया और इसको 4 कर दिया 11, 22, 33 अगला में इसको 44 कर दिया और इसको 3 कर दिया वहले ये पहले बढ़ता रहा 2, 3, 4 फिर ये गटा है 44 से 3 हो गया और आगे वाला 55 से 2 हो गया 44 गुना 3 और 55 ये तो 11, 22, 33, 44 गुना 1 के उसी में ये 11 गुना 1 है ये गुना 2 है गुना 3 है और ये 2, 3, 4 और फिर 3, 2, 1 इस तरीके से ये कोई सिक्वेंस बनी है इससे भी आप करके देखोगे तो 394 ही आएगा और जैसे ही आपको ये शोर्षोट हो जाए इस तरह की सीरीज में की डिफरेंस की सीरीज है तो आप तुरंत वही आपको बता है चारसो अठारा में से चासट गटा लोगे इतना बड़ा है उतना 22 में जोड़ दीजी तो वह 42 भी वहां तक चला जाएगा तो 349 होगे लोग एक तरह से चासट और 42 का जो डिफरेंस है वही चारसो अठारा उन इसका होगा तो चासट कार इसका 24 है इसमेशी 24 गटा तो डारेक तिंचो चोरान मर्टिक कर दो इसमें क्या हो सकता है तो इसमें क्या हो सकता है तो इसमें जैसे अगर 448 में इसको अगर मैं 11 से भाग करता हूं 420 करीब तो सबसे देखो आगेवाला जह których अगिर इसको में 10 से भाग करता हूं तू कितना आ गया 42 और यह है 43 तुई हो गया ती उससे जो नेक्स्ट है कुन सा है फिर 45 है अगर मैं इसको 9 से भाग करो तो 5 आया और 4 जोड़ी तो यह सिक्वेंस आपकी बन गी भाग 11 10 9 अगे 8 और यह जोड़ता गया 2 3 4 अब आपके सिक्वेंस पकड में आगी त तो अब आप देख लो 368 है 368 को 11 से भाग करोर दो जोड़ दो तो यह आ जाएगा तो 11 यह 33 और 11 दोनी 22 328 और दो तो यह तो आ गया यहां तो बन गया आपका 330 अब 330 में 10 का भाग दो और 3 जोड़ो तो वो आ जाएगा 36 तो 36 को टिक करो और आगे बढ़ो बाकी इसमें जैसे एक्जेक्ट नहीं आएगा लेकिन जैसे अगर इनमें आप देख रहे हो ओप्शन में गैप है तो एक रिस्क आप इसमें भी ले सकते हो जैसे अगर आप यह करो 4598 में बटा जब आपको पता चलिए यह डिविजन का है बट डिविजन के साथ कुछ है तो एक्जेक्ट नहीं आएगा फिर आपकी अगर प्योरली डिविजन है यह प्योरली डिफरेंस है तो तो एक्जेक्ट आएगा अधर्वाइस अप्रॉक्सिमेट आएगा फिर बढ़ रहा है तो आपको देखते ही लग रहा है कि कोई डिविजन की सीरीज है अच्छा घाजा बढ़ता जा रहा है तो क्या किया जा सकता है अगर मैं पांच को 1.8 से गुणा करूं तो कितना आ गया 1895 और इसको कर दूँ 2 से दोनों 18 इसको मैं अगर 2.2 से करके देखता हूं तो कि सिक्वेंस बेट रही है कि तो अठारा दो अच्छतिस और अठारा दो अच्छति तीन पॉइंट्स है 49 पॉइंट्स है बिल्कुल बेट रही है दो और यह 2.4 यह 2.6 अब आप पूछा क्या है सी पूछा है तो यह हो यह कितने गुणा है तीन गुणा है तो आपको चीए सी तो 49.6 को तीन गुणा कर दी वोई वेल्यू आजाएगी तो मल्टीपल की सीरीज आपको पता चल गया है कोई पैटन देखने की पैटन यह आपने देख लिया कि हां मल्टीप्लाई हो रहा है मल्टीपल की प्योरली इसमें से 1.2, 118.8 तो 118.8 है क्या इसमें यह रहा आप इस पैटन से भी निकालिए यही आंसर इसका निकलेगा नेक्स देखिए 7, 6, 10, 27, 204, 515 यह भी आपको देखते ही लग रहा है कि यह तो है तो मल्टीपल की अगर मैं 7 को 7 गुणा 1, 7 गुणा 7 माइनस 1 और 6 गुण 10 गुणा 3 माइनस 3 और 27 गुणा 4 और माइनस 4 तो यह गुणा 1, 2, 3, 4 अतना ही माइनस होता जा रहा है आपको डी चीह तो डी के लिए आप यही लगा देंगे 9 गुणा 1, माइनस 1, 8 हो गया, 7 गुणा 2, माइनस 2, 14 हो गया, और 14 गुणा 3, माइनस 3, 42, 49 हो गया, 49 है, गुणा 4, माइनस 4, तो यह कितना आ गया, 14 हो गया, 156 में से 4 गया, 152 आपका right option है, नेक्स देखिए, यह 900 है, 840 है, 700 सी है, 690 है, 564 है, 304 है, अब इस सीरीज को देखते ही आपको लगेगा, कि यह बिल्कुल डिफरेंस की सीरीज है, और इसमें कुछ भी नहीं होने वाला है, तो आप तुरंट क्या कीजिए, यह को क्या निकलवाया है, E निकलवाया है, तो यहाँ कितना डिफरेंस है, 300 चार्ड में, माइनस 900, तो यह कितना हो गया, माइनस का 504, और beginning कितनी है, पान सो, और इसमें से 504 गटा देजी, माइनस का चार, माइनस 4 है क्या, इसको टिक कर दीज़िए और भाविश आप जब इसमें पैटरन देखेंगे तो क्या मिलेगा 900 और 840 का difference देखें फिर 900 और 708 का देखें फिर 900 और 690 का देखें फिर 900 और 564 का देखें और 900 और 3006 में का देखें और इनका जो difference है, वो आएगा 7 गुणा 6 गुणा, पहले वाला जो आएगा, इसका अगर आप pattern देखेंगे तो क्या है, 900-840, यह difference हो गया 60 का, और 900-780, यह difference हो गया 120 का, और 900-690, तो यह कितना हो जाएगा, 210 का, इसी तरीके से 900-564, तो यह आपका हो गया, 336 हो गया क्या, 336 का, और 900-360, यह कितना हो गया, 504, तो 60 है, इसको फर्दर अपने क्या बना सकते हैं, 3 गुणा, 60-120 है, लेकिन आगे 210 और डिफरेंस और डिफरेंस रेखेंगे, आपके कुछ नहीं बने गया, तीन गुणा 4, ग और इसको अगर मैं 4, 5, 6 करूं, तो क्या हो गया, 5, 20, एक एक सो बीस, और इसको 5, 6, 7, गुणा 7 करता हूं, तो 37, 120, और इसको 6, 7, 8, और यह 7, 8, गुणा 8, तो यह पैटर्न है, इसके अदर, कभी कोई और रहे, इस टाइप की कोई रोंग है, मिसिंग निमर सीरीज है, उ उसमें काम आजाएगे, लेकिन यहां अगर आपको एक बार यह लग गया, यहां शोर शोट है, डिफरेंस है, तो डाइरेक्टी चले जाएए, और माइनस चार्ट को जिस तरीके सब नहीं निकाना, माइनस चार्ट, वेसे ही माइनस चार्ट को टिक करें, और आगे बढ़े है, क्या दिया है, 5 वरकर्स, A, B, C, D, E, were employed for a task, किसी काम करने के लिए, कितने होगे, एक तो A हो गया, B हो गया, C हो गया, D हो गया, और E हो गया, ठीक है, इन नम्मर ओडेज वर्ट बाई, आल ओब देम वाज लोड ता से, वर्किंग डेज जो है इनके, वो सेम नहीं है, यह मालोग यहागे, following information is none about them, the efficiency of B and D are in ratio 4, ratio 3, वबलब B की efficiency, और D की जो efficiency है, उसका ratio 4 और 3 का दिया है, चीक है, B completed one third of the work, और D completed one sixth, तो अगर यह, पार्ट ओब जो, completed, लजिस जिस ने, जितना काम किया है, अगर वो निकाले हैं, तो यह कितना दिया है, पहले आपको दे दिया, B का one third, तो B अगर मैं यहाँ देखूं, तो यह one third कर रहा है, B, और D कर रहा है, one sixth, यह दिया आपको, A, B, and E work for five, A, five दिन काम कर रहा है, and B कर रहा है, छे दिन, और E कर रहा है, A, B, and E, यह तीन दिन काम कर रहा है, right, A and C completed the same portion of the work, while E did half as much, लज़, one third और एक बटा छे, तो इसका मिला दोनों को जोड़ोंगे, तो half work तो यह हो चुका, half तो हो गया, बच्चावा जो half है, उसके लिए इसने का है, कि A, और C, और D, sorry, C, और D, जो है, C और D ने, C and D work the same number, A and C, A और C, A और C, जितना काम करते हैं, वो दोनों बराबर करते हैं, और E उससे half करता है, वह जैसे यह 50% work होगे, बच्चा कितना 50, तो 50 में से एक तरह से यह 20-20 करेंगे, तब यह 10 करेगा, right, तो 20% गाम लव यह एक बटा 5 कर रहा है, और यह भी एक बटा 5 कर रहा है, और यह एक बटा 10, right, अब आपके पास कोन कितना part कर रहा है, वो तो आगे, अब दिन नहीं आए, अब आगे क्या दिया, C and D work for the same number, अगर C x days करता है, sorry, तो D b x days ही work करता है, और बी और डी का आपको देखो, efficiency का relation दिया, तो B आप देखोगे, तो complete work कितने दिन में करेगा, days required to complete the job, उसे काम को पूरा करने के लिए कितना चाहिए, तो यहाँ आप A का देखोगे, कि B 18 दिन में करता है, और B की efficiency है 4, तो total work कितना हो गए, total work अगर मैं यहाँ से निखालू, तो 18 एक दिन में 4 के work करता है, तो 18 into 4 के, बेद्दर के work total हो, अगर वो ही चीज़ दूसरा कुन सा है, D है मेरे पास, D 1 6th work करता है, x days ही, तो complete कितने दिन में करेगा, चैस दिन, और 6x दिन में वो कितना कर लेगा, total work कितना हो जाएगा, 6 गुणा, x गुणा, 3k, तो 6, 3, 18, k से k कट गया, 18 चुकर बाद तक, x क्या आगे, 4, तो x यहाँ से आपका निकल गया, तो x का यहाँ भी 4 दिन रख लो, और यहाँ भी 4 दिन रख लो, तो आपके समझ में आ रहा होगा, कि जब 1, 10 तीन दिन में करता है, तो पूरा कितने में करेगा, 10 परसेंट, जब 3 दिन में है, तो तो अब आपके पास पूरा, पूरी information आगी, कि working days किस किस के कितने है, part of job कौन कौन कितना कितना कर रहा है, और days complete work को अगर a अकेला करें, तो उसको कितना time लगेगा, वो भी इनके सबके निकल गया, चली, अब इसी जो यह table जो आपने बनाईए, इसी को fair करके मैंने आगे note कर लिया है, यही table है जो किया, after 9 days left, what is the time to be complete the remaining work, office, a or b, तो a कितने दिन में complete कर रहा है, total work, 25 दिन में, b कितने दिन में कर रहा है, b कर रहा है आपका 18 दिन, ठीक है, अब इन्होंने कितने दिन काम किया है, इन्होंने 9 दिन काम किया है, तो इसकी दो तरीके से हो सकता है, पहला आप क्या कर सकते हो, अब रहा है, तो इसलिए मेतट से अगराब करें, तो मैंने ये माल लिया, कि 25 गुणा 18 टोटल वर्क, इतने यूनिट, ये करेगा रोजवान, 18 यूनिट रिये करेगा 25 यूनिट, ठीक है, तो 9 दिन में इन्होंने कितना कर लिया, 25 प्लस 18 गुणा 9, तियानलिस गुणा 9 यूनिट इन्होंने काम कर लिया, और बच्चा कितना, वह ये हो गया, 43 इंटू 9, अब बिलेंस वर कितना बच्चा, बिलेंस आपका बच्चा, 25 गुणा 18, माइनस 43 गुणा 9, अगर मैं 9 कुमन ले लेता हूं, तो ये तो आगया, 50 रिया आगया, 43, तो 63 यूनिट बच्च और ए को करना है वो, तो ए रोजाना कितना काम कर रहा है, 63, तो कितने दिन में करेगा, 63 बचा 18, तो 18 ती है, 54 और 9, 9 बचा 18, हाफ, तो साड़े तीन दिन में वो बेलेंस वर को कर रहा है, दूसरा, सोरी, इसका फ्रेक्शन से भी आप निकाल लोगे, वे, आप देख रहे ह जो, ए एक दिन में कितना कर रहा है, नम्मरों फर्किंग डेस, पांस दिन में, वो एक बटा पांस कर रहा है, यह 25 दिन में पूरा कर रहा है, तो एक दिन में कर रहा है, वो एक बटा 25, और बी कर रहा है, एक दिन में एक बटा 18, और 9 दिन में कितना कर लेंगे, गुणा 9, वो बाकि कितना बचेगा वन माइनस इतना और फिर उसी के according आप भी से भी निकाल लेंगे friction से भी निकाल next देखे f twice as efficient as ef कोई है और उसका देदी है कि उसकी efficiency जो है वो इससे twice है किस से e से इसका मलब वो कितने दिन में काम कर देगा जब यह तीस दिन में कर रहा है वो डबल है वो पंदरा दिन में कर रहा है अब f e and c वर को उन्दा प्रोजेक्ट f e और c यह तिनों उस प्रोजेक्ट पे काम कर रहा है तो f total वर कितने दिन में कर रहा है पंदरा दिन में कर रहा है इ कितने दिन में कर रहा है, यह कर रहा है, तीस दिन में, और सी कितने दिन में कर रहा है, सी कर रहा है, बीस दिन में, यह पोजिशन है, तो अगर मैं यह देखूं कि 60 यूनिट अगर मैं वर्क माल लेता हूं, तो यह चार यूनिट कर रहा है, यह दू यूनिट कर रहा है, फ तीन दिन का मैं स्लोट बनाऊं तो पहले दिन कौन काम करेगा F फिर करेगा E और फिर करेगा C तो इन्होंने कितना काम कर लिया च्यार और दो छार तीन 7 उनिट काम कर लिया एक स्लोट में ठीक है अब ऐसे ही सिक्वेंस जैसे ही C के बाद में फिर आफ आएगा E आएगा C तो आप एक खुच साथ उनिट है ये एक साइकल साथ उनिट वर कर रहा है टोटल है साट तो साट को अगर मैं साथ से करूँगा त तो आठ ती आठ ती आठ चोबिस दिन तो पूरे होगे और चोबिस दिन के बाद कितना तो टो टोटल एक बार में यह 9 उनिट कर लेते हैं तो 60 बटा लो चके चोवए और नो चके चोवए तो चोवए तो कर लिया 6 उनिट इनका बच गया तो 6 गुणा तीन तो इन्होंने 18 दिन काम कर लिया 18 देस तो यह काम हो गया अब 6 उनिट बची और फिर नमर किसका आया बाद में जब यह जैसे ही पूरा साइक्ल कम्टीट होगा तो F का आया F ने चाय कर लिए और E ने दो कर लिए तो वर्क कम्प्लीट किस ने किया E ने किया कुन से दिन 18 दिन के बाद 19 दिन तो इसने F ने किया और 20 दिन इसने किया तो यह करेगा यह कंप्टीट वर्क वाट इस टोटल अमरों डेस टेकन टू निश्थे वर्क इन लोगों ने टोटल कितने दिन लिए इस काम को कतम करने में तो यह तो आपने निकाली रखा पांच सब्सक्राइब करता है कितने दिन में काम को फिनिश कर सकता है तो सी अकिला कितने दिन में कर सकता है 20 दिन 20 को टिक कर दो आपने निकाल लिए तो पहले In how many days can D and D together? तो D देखो करता है 24 दिन में complete और E करता है कितने दिन में 30 दिन तो एक अपने क्या फार्मूला लगता है? अगर A X दिन में करता है B Y करता है तो दोनों मिलके X गुणा Y X प्लस Y तो वैसे इसको कर लो 24 गुणा 3 30 पर बटा 24 प्लस 30 यही है D और E काई देख रहे हो आप 24 और 30 है तो 24 ती है बेटर 720 और यह कितना हो गए 24 और 34 24 क्या जाएगा और अगर मैं इसको काटूं 18 से 18 से 24 और 14 चुक है 40 वटा 3 13 से एक वटा तो 13 से 1 बाइ 3 डेज इसमें कहीं है क्या option C तो यह आपने देखा कि यह जो एक बार आपके इसमें जो important जो था जो इसने जब आपने शोन किया है अगर B और D की जो या C या D की जो इफिसेंसी दे रखे थी 4 रेशियो थी वो अगर आपके दिमाग में क्लिक कर गा तो यह पूरा question सो लोग है अगर उसको आप utilize नहीं कर पाए किसी भी वज़े से इस टाइप के कोई आपके question इसमें सिर्फ और सिर्फ है सबसे इंपोर्टेंट जो इस पूरे में है वो है उसे efficiency का utilization की वह आप कर पाते को या नहीं बाकि कुछ नहीं यह कुछ नहीं की आपको मेरी कोशिस है कि मैं हर टाइप के डियाई हर लेवल के डियाई आपको इस crash course में करवाँ ज़्यादा से ज़्यादा उसकी प्रेक्टिस है नंबर सिरीज भी अलग टाइप के इसलिए लेकर आपको कहीं ऐसे नंबर सिरीज आ जा जाए तो यह नंबर सिरी उससे भी आशान है मुस्किल नहीं है आपको अगर पैटन पर्फेक्ट पकड में आ गया तो कोई भी टाइम नहीं लग रहा है तो डिफरेंट टाइप के क्विश्चन करवाने का मेरा मोटिव यह है कि आपको हर टाइप के क्विश्चन के क्योंकि क्विश्चन का लेवल उतना इंपोर्टेंट है जितनी टाइप इंपोर्टेंट है जिस्ट कोई नहीं टाइप उसको सब्सक्राइब करें एक इस और से एक बार जूड़ जाते हैं तो लास्ट तक जूड़े रहे जाते हैं अब देरे देरे इनका क्यूस्टन्स का लेवल भी में बढ़ाता जाओंगा आपको बहुत हम बजा आने वाला से सिस्ट को देट सोल पर टोड़े सेशन हैं